Hi friends, welcome to my channel. Friends, आज का जो वीडियो है आप देख रहे हो फ्रेंड्स, ये इंटेक्स कंपनी का चौदह इंच का कलर टीवी है और इसमें जो आप देख रहे हो जो इंडिकेटर है ये BLINKING हो रहा है और रिमोट से मैं जब रेड बटन को प्रेस करूँगा तो ये BLINKING होना बंद हो जाएगा और फिर कुछ देर कुछ देर बाद फिर से ये BLINKING होना शुरू हो जाएगा। लेकिन इसमें जो कोई भी पिक्चर, कोई भी लाइट नहीं आता है, मतलब ई एस टी नहीं बन रहा है। देखिए मैं यहाँ पर रेड बटन को दबाता हूँ तो मैंने दबा दिया और यहाँ जो BLINKING हो रहा था ये बंद हो गया, लेकिन यहाँ पर कुछ भी नहीं आ रहा है। आप देख सकते हो कोई भी लाइट नहीं है इसमें और कुछ ही देर बाद फिर से BLINKING होने लगेगा। अब देखिए फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हो फिर से ये BLINKING होने लगा। तो फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो में इसे रिपेयर करके आपको दिखाने वाला हूँ कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, कहाँ से इस तरह का प्रॉब्लम हो रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं पीछे की साइड में जाता हूँ और मैं आपको बताता हूँ कि रिपेयर करके दिखाता हूँ कि ये ये जो प्रॉब्लम हो रहा है कहाँ से हो रहा है। तो फ्रेंड्स, मैं पीछे की तरफ जा रहा हूँ और मैं पीछे की तरफ आ गया हूँ फ्रेंड्स। अब मैं एक एक करके वोल्टेज को मेजर करूँगा तो और मैं इसे रिपेयर करके दिखाऊंगा। तो आप पूरा वीडियो को देखो तभी आपका समझ में आएगा इस तरह का प्रॉब्लम। ये सब प्रॉब्लम जो होते हैं बहुत ही क्रिटिकल होते हैं, तो आप अगर नहीं देखोगे वीडियो को तो आपके समझ में नहीं आएगा। तो चलिए फ्रेंड, मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल में अगर आप नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को दबा दीजिए, क्योंकि इस तरह का जो इलेक्ट्रॉनिक्स का वीडियो होते हैं हर प्रकार की, कोई भी हो, एलईडी बल्ब हो, पंखा हो, सभी प्रकार के वीडियो हमारे चैनल में आपको मिलेगा और आप वीडियो देखकर बहुत आसानी से रिपेयर कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, मैं टीवी के बैक साइड पे आ चुका हूँ और अब मैं वोल्टेज मेजर करके देखूंगा कि इसका वोल्टेज जो है आउटपुट में सही सही मिल रहा है कि नहीं। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं टीवी में पावर दे देता हूँ और मैं पावर दे चुका हूँ फ्रेंड्स। आप यहाँ पर देख सकते हो, आपको दिखाने के लिए मैंने ये जो इंडिकेटर है मैं सामने रखा हूँ और आप देख रहे हो मीटर को मैं दो सौ की रेंज पे लगा दिया हूँ और एक लीड को मैं ग्राउंड पे रखा हूँ, आप देख सकते हो ब्लैक लीड को, और रेड लीड से मैं वोल्टेज मेजर करूँगा। तो सबसे पहले मैं एक सौ दस वोल्ट का जो एक सौ दस वोल्ट आउटपुट मिलता है वहाँ पर मेजर करके दिखाऊंगा कि सही मिल रहा है कि नहीं। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, एक सौ दस वोल्ट के जगह एक सौ दस वोल्ट लगभग मिल रहा है, मतलब ये वोल्ट तो सही है। और ये वोल्ट जो है रेगुलेटर वोल्ट, तो आपको रेगुलेटर वोल्ट यहाँ दस वोल्ट मिलना चाहिए, तो नाइन पॉइंट सेवन वोल्ट मतलब लगभग दस वोल्ट मिल रहा है, ये भी सही है। अब हम ऑडियो वोल्ट चेक करके आपको दिखाएंगे। ये वाला है ऑडियो वोल्ट, यहाँ लगभग चौदह वोल्ट मिलना चाहिए, तो आप देख सकते हो ये चौदह वोल्ट मिल रहा है।
और अब मैं एक वोल्ट आपको मेजर करके दिखाऊंगा, क्योंकि इसका जो इस किट में फंक्शन थोड़ा अलग है दूसरा चाइना टीवी से, जो अठासी तिहत्तर आईसी लगा रहते हैं उससे ये अलग फंक्शन है। इसके जो वर्टिकल आईसी है इसमें माइनस वोल्ट भी जाता है और तेरह वोल्ट में ये चलता है। तो इसका आईसी नंबर मैं बता दूं friends, T D A one one zero five P S. इसका मैं डायग्राम दे दूंगा इस आईसी का, क्योंकि फ्रेंड्स कोई भी टीवी रिपेयर करने से पहले आपको उसके आईसी के जो पिन आउट होते हैं, जो जो पिन होते हैं उसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। कौन सा पिन किस चीज़ का है और कितने वोल्ट का है, आपको ये जान लेना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं ये वाला वोल्टेज आपको मेजर करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देख रहे हो फ्रेंड्स, ये थ्री सॉरी फ्रेंड लीड हट गया था, ये 3.9 वोल्ट दिख रहा है। लेकिन जैसे ही EST बनेगा इस किट में तो यहाँ पर 13 वोल्ट मिलने लगेगा और यही वोल्ट जो है वो वर्टिकल आईसी में चला जाएगा। तभी मैं वर्टिकल आईसी का जो वोल्ट है आपको मेजर करके दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हो 3.9 लगभग, मतलब 4 वोल्ट के लगभग दिखा रहा है। तो जैसे ही EST बनेगा तो ये 13 वोल्ट हो जाएगा। तो अभी मैंने स्टैंड बाई मोड से रिलीज नहीं किया हूँ फ्रेंड्स, आप देख सकते हो यहाँ पर, आप देख रहे हो ये इंडिकेटर जल रहा है रेड वाला। तो चलिए मैं स्टैंड बाई मोड से रिलीज करके चेक करता हूँ कि इसमें EST बन रहा है कि नहीं। तो देख सकते हैं आप, मैं इसको पावर बटन दबाता हूँ और मैंने दबा दिया, इंडिकेटर बंद हो गया, आप देख सकते हो फ्रेंड्स। और अब मैं आपको इसका जो वोल्ट है मेजर करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हो आईसी में 3.9 वोल्ट ही है, जो वर्टिकल आईसी है ये 3.9 वोल्ट है। और 180 की जगह में अब मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ फ्रेंड्स। तो आप देख रहे हो फ्रेंड्स 180 वोल्ट नहीं बन रहा है, जो आउटपुट 110 वोल्ट है वही वोल्ट मिल रहा है। इसका मतलब तो इसमें जो प्रॉब्लम है फ्रेंड्स, इसमें EST नहीं बन रहा है। तो EST क्यों नहीं बन रहा है, कहाँ पर प्रॉब्लम है, आज मैं स्टेप बाय स्टेप आपको समझाऊंगा। और पहले ही मैं बोल देता हूँ फ्रेंड्स, बाद में मैं आपको डायग्राम दे दूंगा इसी वीडियो में। ये जो आईसी है T D A one one zero five P S है, और दूसरा जो चाइना किट लगा हुआ रहता है उसमें अठासी तिहत्तर रहता है, अठासी तिहत्तर रहते हैं। इसीलिए इसका जो फंक्शन है बिल्कुल अलग है। इसका जो इस आईसी का जो पिन आउट है, इसका जो पिन है इसका बिल्कुल अलग है। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको आईसी का जो स्टैंड बाई मोड से रिलीज होने वाला पिन आपको दिखाता हूँ। तो जो अठासी तिहत्तर है उसका चौंसठ नंबर पिन से stand by release on off करते हैं, लेकिन इस आईसी का पिन नंबर 38 में ऑन ऑफ करते हैं। तो 38 में जब स्टैंड बाई मोड से रिलीज हो जाए तो जीरो वोल्ट दिखना चाहिए। तो आप देख रहे हो फ्रेंड्स 38 पर 3.5 वोल्ट दिख रहा है, मतलब ये स्टैंड बाई मोड से रिलीज नहीं हुआ है। लेकिन मैंने रिमोट में स्टैंड बाई मोड को रिलीज कर चुका हूँ, लेकिन यहाँ जो है, यहाँ मतलब रिलीज तो हो गया, लेकिन ये काम नहीं कर रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, ये काम नहीं कर रहा है। ये जब काम करेगा तो इस आईसी का पिन नंबर दो और तीन पर, दो नंबर पिन पे फाइव वोल्ट दिखना चाहिए। तो चलिए दो नंबर पिन पे मैं चेक कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, दो नंबर पिन पर कोई भी वोल्ट नहीं है और तीन नंबर पिन पर ये लगभग आठ वोल्ट दिखना चाहिए। ये हॉरिजॉन्टल आउट वोल्ट जो है, जिसमें ईएसटी बनने के लिए ज़रूरी होते हैं, वो वोल्ट भी नहीं मिल रहा है। तो स्टैंड बाई मोड से तो हम रिलीज कर चुके हैं, फिर भी ये वोल्ट क्यों नहीं मिल रहा है। तो चलिए मैं अब आपको टीवी का पावर बंद कर देता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से इसे रिपेयर करना है। तो मैं टीवी का पावर बंद कर दिया हूँ फ्रेंड्स, और यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो 38 नंबर पिन है स्टैंड बाई मोड से रिलीज होता है, तो इसके साथ एक ट्रांजिस्टर लगा हुआ रहता है। तो उस ट्रांजिस्टर कौन सा है, तो किस तरह से आपको चेक करना है कि वो ट्रांजिस्टर सही है या ख़राब है, और जो रेगुलेटर सेक्शन है वहाँ पर 5 वोल्ट और 8 वोल्ट जो है मिल रहा है कि नहीं, बन रहा है कि नहीं, वो मुझे चेक करना है। तो कैसे चेक करना है, तो मल्टीमीटर को जो है कंटिन्यूटी मोड पर आपको रख देना है और कौन सा ट्रांजिस्टर लगा हुआ है आपको ये चेक करना है। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, मैंने मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड पर रख दिया, बीप की साउंड आपको, आपको सुनाई दे रहा है। अब हम क्या करेंगे, इसका जो अड़तीस नंबर पिन है इसमें एक लीड लगाएंगे और अब देख रहे हो इस
ये जो प्रिंट जा रहा है तो आपको इस तरह से प्रिंट को चेक करते हुए जाना है।
देख देखिए यहाँ पर आ रहा है, ये आपको अभी दिखा रहा हूँ। तो आप देख सकते हो बीप का साउंड सुनाई दे रहा है फ्रेंड्स, यहाँ पर आ रहा है, आप देख सकते हो। अब
एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है, आप देख सकते हो, और इस रेजिस्टेंस के द्वारा ड्राइवर ट्रांजिस्टर को ये जाता है। तो हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, इस रेजिस्टेंस को ओपन कर देंगे। चलिए हम इसे ओपन कर लेते हैं।
तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने रेजिस्टेंस को ओपन कर चुका हूँ, इसको हटा दिया हूँ ताकि जो स्टैंड बाई मोड के जो अड़तीस नंबर पिन से जो आ, आ रहे हैं मेन आईसी से, उसके साथ ड्राइवर जो ट्रांजिस्टर है उसके साथ कनेक्शन ना रहे। तो इसको मैं हटा दिया हूँ। अभी अभी डायरेक्ट करके मैं चेक कर रहा हूँ कि टीवी में जो ईएसटी नहीं बन रहा है तो अब बन रहा है कि नहीं, ठीक है। और वीडियो को छोड़ के मत भागिए फ्रेंड्स, क्योंकि मैं पहले ही बोल चुका हूँ आपको कि मैं स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा आपको, ताकि आपको कोई भी टीवी जब रिपेयर करो तो कोई भी प्रॉब्लम ना हो, बहुत आसान तरीके से आप रिपेयर कर पाओगे, चुटकी में आप रिपेयर कर लोगे। तो चलिए मैं टीवी में पावर दे के आपको दिखाता हूँ कि ये जो प्रॉब्लम था वो इसको ओपन करने के बाद सही हो रहा है कि नहीं। तो टीवी में मैं पावर दे चुका हूँ फ्रेंड्स, और देख रहे हो यहाँ पर एलईडी बल्ब जल रहा है और अभी मैं स्टैंड बाई मोड से रिलीज नहीं किया हूँ। तो इस वक्त जो 180 वोल्ट जहाँ पर मिल रहा है वहाँ पर देख सकते हो 110 वोल्ट ही मिल रहा है, ठीक है। अब मैं स्टैंड बाई मोड से रिलीज करूँगा, देखिए, और देखिए मैं रिलीज कर चुका हूँ और 180 की जगह पर कितना वोल्ट आ रहा है अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ।
तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, यहाँ पर 180 वोल्ट के जगह यहाँ लगभग एक सौ उनहत्तर वोल्ट मिल रहा है। तो ये बिल्कुल आ, सही है, सही वोल्ट है फ्रेंड्स। और अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि इस रेजिस्टेंस को ओपन किया तभी ये जो प्रॉब्लम था सॉल्व हुआ। तो इसका मतलब है कि कोई भी ट्रांजिस्टर ख़राब है, चाहे ड्राइवर ट्रांजिस्टर हो या रेगुलेटर ट्रांजिस्टर हो। तो सबसे पहले हम ड्राइवर ट्रांजिस्टर को चेंज करेंगे फ्रेंड्स, उसके बाद हम चेक करके देखेंगे कि वो सही हो रहा है कि नहीं, ठीक है। तो चलिए मैं ड्राइवर ट्रांजिस्टर को फटाफट निकाल लेता हूँ, क्योंकि हम इसको ओपन करके रखेंगे तो ये डायरेक्ट हो गया। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ से ट्रांजिस्टर को निकाल चुका हूँ, ठीक है। और उस ट्रांजिस्टर का नंबर है अठारह पंद्रह वाई। यहाँ पर आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, देख सकते हो ये अठारह पंद्रह वाई। तो उसके जगह में मैं ये वाला न्यू वाला अठारह पंद्रह वाई लगाने वाला हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। ये ड्राइवर ट्रांजिस्टर है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं फटाफट इसको लगा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने ट्रांजिस्टर को चेंज कर दिया, अठारह पंद्रह वाई को मैंने चेंज कर चुका हूँ। और यहाँ पर मैंने रेजिस्टेंस को ओपन रखा था तो उसको भी मैं सोल्डरिंग कर दिया। अब मैं टीवी में पावर दे के आपको दिखाता हूँ कि ये सही हुआ कि नहीं है। तो चलिए मैं टीवी पे लाइन दे दे देता हूँ फ्रेंड्स, और मैं लाइन दे चुका हूँ फ्रेंड्स। और चलिए मैं रिमोट से स्टैंड बाई मोड से रिलीज कर देता हूँ। रिलीज हो चुका है फ्रेंड्स। अब मैं वोल्टेज मेजर करके आपको दिखाता हूँ यहाँ पर कि 180 वोल्ट मिल रहा है कि नहीं। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, यहाँ पर एक सौ अड़सठ वोल्ट मिल रहा है, मतलब ये बिल्कुल सही है फ्रेंड्स। और मैं टीवी के आगे साइड में आपको लेके चलता हूँ ये सही हुआ है कि नहीं हुआ। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, ये बिल्कुल सही हो चुका है। और इसमें मैग्नेट है तो हम मैग्नेट को हटा देंगे, क्योंकि अभी डिंगेजिंग कॉयल का कनेक्शन नहीं किया हूँ। तो फ्रेंड्स, मेरे वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you, thank you so much.